यह वोट्स अप गाइस कैसे आप सो भी लोग वेलकम बैक टू नेटर गेम प्ले वीडियो तो गाइस आज हम लोग दुबार से केल लिए जा रहे हैं माइनक्राफ्ट तो गाइस चैसा के आप सो भी लोग को याद होगा कि लास्ट एपिसूड में एक बहुत बड़ा अल्ट्रा जाइन्ट फार्म बनाया था जिस फार्म की तुरू मुझे धेर सारा गन पाउडर मिल जाता है वैसे गन पाउडर नहीं उसके में मॉप्स को मारन पर मिलता है जैसे रोटिन फ्लाश हो गया स्कैलाडन का बोन हो गया और स्ट्रिंग्स होगी स्पाइडर की और कीपर का गन पाउडर और वह जो फार्म है वाई एक नमबर वक कर रहा है वो देखो सामने की तरफ में और मुझे मतलब महां से काफी सारा गन पाउडर देखो बाई क्रीपर कैसे धड़ाई धड़ाई स्वाहम से स्पोन होते रहते हैं धेर सारा गन पाउडर मिलते रहता है फिलाल अभी जरूत नहीं है वो लास्टाम में ज्यादा है नहीं सिर्फ एक बार में दसी इंशन डब्रीस माइन कर पाया था क्योंकि मैं ज्यादा ट तूट जा रही है यह देखो उसके टॉप पर माइन कार्ट होती है न जो अपनी डिटेक्टर रेल के ऊपर रखे होती है वह आई डोंट नो वाई टूट जा रही है आप लोग यह देखो यहां पर मुझे जैसी में दूबारा लगां वैसी अपना डूपर काम करने लग ज उस चीज से हमें धेर सारा ब्लेज रॉड मिलने वाला है तो काईस देखो बेसिकली मुझे ब्लेज रॉड फाम बनाने की जरौत किसले पड़ रही है क्योंकि यह जो अपना अल्ट्रा जाइंट स्टोन फाम है न इससे हमें काफी सारा कॉबल स्टोन मिलता है और उस कॉब भाई यह स्टोन ब्रिक्स बहुत ज़्यादा सही लगते हैं और आप लोग खुद अंदाजा लगा सकते हो हर फाम में वही लगा हुआ है तो कितना जाता यूज हो कोई भी फाम देख लो वाइस तो नहीं इसमें स्मूध स्टोन है तो हाँ जो भी हो अभी तो वह मैंने प ब्लेज मिलेगा उसके बाद हम लोग उस ब्लेज को लाकर इसके अंदर भरते जाएंगे बरते जाएंगे में समय बार बारी इसको भरने की जुरत नहीं पड़ेगी मैं एक दो बारी लाके भर दूंगा फिर अपनी एकाद महीनी के चुट्टी हो जाएगी बहुत प्यार स मैं अपने कासल को भी और भी चादा बड़े करने के सोच रहा हूं इसलिए गाइस इसकी बहुत जादा चुरू होता है और साथ ही गाइस जो अपना गोल्ड फार में निदर में उसके अंदर भी मेरको एक स्मेल्टर बनाना है ताकि जितनी भी गोल्ड लेन सोर्ड है उसस इसके अंदर थोड़े बहुत स्टोन ब्रिक्स के जड़त है वैसे में तो मैं ग्लास लगाने वाला हूं क्योंकि वो जो फाम है उसके लुक बहुत जादा तगड़ी आएगी और वह काम बेक्दम मस तरीके से करने वाला है फिलाल इसको मैं नीचे रखता हूं इसके इंद इसको लेने से थोड़ी बहुत अमीर वाली फील आती है यह वाली बुक अबाई पावर फस्ट पता नी शायद किसी स्कैलडन से मिला होगा चलो कोई नी फिलाल इसके अंदर में समान भर लिया है इसको उठा लेते हैं बाकी समान जो हम लोग इसके अंदर बाद में डालते वाला हूँ आप लोग को पता होगा शायद पता होगा मुझे भी नहीं पता था मुझे भी मालूम पड़ा और यह काफी ज़दा इंट्रस्टिंग चीज़ा मैंने कभी ट्राय नहीं करे कि नेदर में आकाई समलोग भटक जाते कभी भारी खो जाते है वही कहां से आये थे होता है और शायसे वह 1.16 अपडेट में ही आया है तो लोड स्टोन अगर हम लोग नेदर में ले जाते हैं फिर कमपास यूज करते हैं तो वह एकदम उसी जगह की तरफ दिखाता है मतलब काम करने लग जाता है तो आज वह चीज़ भी चेक करेंगे बट लोड स्टोन बना पता चला मैं नेदर में लावा और में गिर जाओं और लेने के देने पड़ जाएंगे हाँ वैसे मेरे पास में मैंनिंग भी काफी सारी पड़ी है तो मैं अपनी सारे टूल से अब डायमंड के कर लेता हूं आज बहुत दिनों से सस्ता आइटम से मैं काम चला रहा हूं अ इसा नहीं है सब कुछ सेम है तो इसके अंदर सबसे बहुत में लगानी है जिससे कि यह कभी टूटेंगे वैसे टूट जाएंगे बट मैं साथ के साथ इने रिपेर करते रहूंगा यह वाला जो शल्कर बॉक्स इसको मैं रखवा देता हूं अंदर बाकि जितना भी एक सि यह कर देने पड़ जाएंगे तो यहां रखते हैं यह उठा लेता हूं और गाश्य सब्सक्राइब बना कर देखते हैं लोग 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 लोड इस्टोन की रेसिपी क्या होती है लोग चेक कर लेता हूं मैं जहां तक याद है इसके इंदर और चार तरफ में चीजल स्टो से मैं क्यों क्राफ्टिंग कर रहा हूं नहीं एक सेकिंड तो कि अभी फिलाल मैंने काफी सारे स्लाप्स क्राफ्ट कर ले हैं और अभी मैंने 21 चीजल स्टून ब्रिक्स बना लिए तो बाकी मैं इसके इंदर रखता है तो इन आर्ट को मुझे रखना है इस तरीके से एंड इसके बीच में मुझे रखना है निदर राइट इंगट तो अपना जो लोड इस्टोन है वो बन चुका है इसको यहां रखते हैं और भाई इसमें से कुछ अजीब सी आवाज आ रही है एक सेकिंड मतलब कैसे बता हूं मैं वह थोड़ी अजीब सी आवाज है कोई कोई हम वैसे नहीं सबसे पहले में अपने आर्मर हेलमेट और पैंट तो मुझे इसे नेधर राइट का करने के लिए सबसे पहले तो यहां पर कुछ इस तरीकी से रखना है नीचे रखने स्क्राप्स और यह बन गया नेधर राइट इंगट एक और कर लेते हैं वाई फटावट स बन चुका है बाकि मुझे अपने आर्मर्स बनाने अस ताइम पर थोड़े महेंगे वाले तो सबसे पहले मैं आज आज के लिए काम करता हूं यह पैंट और यह हलमेट को कर लेता हूं जल्दी से अच्छा यहां से नहीं यहां से थोड़ी होता है उससे होता है एक तो यह तोड़ दिया है मेरे अतना खुसार है मुझे लकडी लेने जाना पड़ेगा लकडी भी मिर पास पड़ी नहीं है और यहां पर कैट्च स्पॉन होना स्टार्ट होगी है लेट्स को अपना विलेज तकड़ा होता जा रहा है जैसे जैसे विलेजर सारे है वैसे वैसे लोक तो जा रही है मुझे अंदर अभी थोड़ा काम करना है बड़ में पास टाइम नहीं है हट यार गोलम मैंने स्पॉन ओ सोरी सोरी विलेजर तेरे नहीं क्लारिक यार बुरा मतमान रेट मत बढ़ा दियो हां तो इसको यहां पर रखना है एंड यह रखी मैंने पैंट यह ब चोड़ी बहुत वॉटर बकिट स्क्राफ करनी है और जो जो भी जितना भी काम का समयान ने जो कि शुक्युस वार मैं बणाने में का माने वाला है उस सभी सभाइन को मैं वटर वट से बना लेता हूं जल्दी से चलके मुझे तेन चार वॉटर बकिट बनाने में है यह ती भी बार बारी कोल लाकर डालो इसके अंदर यह वाला जो जमेल है यह आज इसे खतब होने वाला है अभी इन सब के अंदर हमेशा ब्लेज रहेगा ब्लेज दीरे-दीरे खतम होता है पता ही आपको वैसे शायद मुझे ग्लास क्राफ करने के जरूत नहीं है यहां पर ओलडी क काफी सारा पड़ा होगा अलग-अलग चेस्ट में यह देखो मुझे मालूम था मैंने काफी डाइम पहले ग्लास ना बनाए थे और सैंड भी मेरे पास जितना क्लेक्ट हो पाता है मैं कर लेता हूं वरना बाकी थो भी हम लोग बनाने वाले यह रभाई कितने सारे ग्लास इनको यूज करो इसी वाने कम से कम चेस्ट तो खाली हो ग्यों पिकक्स एक सिकिन तीन आइवन पिकक्स पड़ी है वाई ओकि गाइस अभी ना फिलाल में पास काफी सारे ग्लास तो कलेक्ट हो गया है और मेरे पास बुक्स कॉन कॉन सी पड़े हैं कुछ भी काम का नहीं है सारी एंड ब्रेकिंग एंड ब्रेकिंग है और गईस लगे हैं तो फर वट से बाकी यह नहीं है वाओ चस्टी कुरी बर रह लगे यार मैं इतना बड़े स्मेल श्मेल्टरे सिस्म मैं इसे एक सीड़ी बना दूंगा ताकि मुझे याद रहे कियों कि सच्छी बताओं तो यहांसे अंदर जाने का मन नहीं करता थोड़ा से लगता है तो इसलिक बड़ी ऐसी सीडी बनाएंगे ताकि हम इसली नीचे वाले रूम में जा पाएं मेरे साब सभी काफी सारा ग्लास यहां पर बन चुका है और मुझे कुछ 500-600 ग्लास चाहिए होगा ताकि बड़े से लुकाई हो इसके अंदर थोड़ा बहुत टिंट देते हैं बड़ी ऐसा ब्राउन डाई ब्लू डाई पिंक डाई मजेंट डाई या ब्लाक डाई मिल जाए या फिर थोड़ी मितलब अच्छे शेड की डाई मिल जाए क्योंकि ब्लाक अन्वाइट थीम का बनेगा तो काफी जड़ा बड़े लगेगा अभी तो फिलाल रात हो चुकी है तो एक काम करते हैं बीने शलकर सो जाते हो और यह देखू गाईस मैंने पने डॉक को कहां पर बेठा रहा है बीच में तो यह जल गया था एक बार काफी से लग रहा है तो चलो यहां पर दूसरा वाला डॉक भी लाकर बिठा दो यहां पर क्यों पूरे पूरे एरिया में लोग डॉक डॉक बिठा देते हैं इनका सिंगासान हो जाएगा है चलो यार चल करना पहले सो जाते हैं सीधा नेधर में आगे काम करने के लिए चलो लेक्स को तो की गाइस नेक्स डे और अभी फिलाल में सोकर उठ चुका हूं एंड मेरे साब से भी देखता हूं कितने सारे थोड़े बहुत ग्लास यहां पर और कनवर्ट हो गया है जल्दी से महने करतों कम पड़े अब लग दुबार आ जाएंगे और में पस कुछ गन पाउडर है कि थोड़ा बुद गन पाउडर होता हमें रॉक नहीं है रॉकेट में पास पड़ा होगा इसके अंदर थे रॉकेट अरे यह रॉकेट नहीं है यह एक्चुली फायर वक है मैं ट्राय कर रहा था यह कैसे ह होते हैं मैंने दो तीन आपर बनाए देदे को कापी ज्यादा बढ़िया होते भाई मैंने इसको दुबारा बनाएंगे इसको मैं कुछ ना अलग बनाना चाह रहा हूं इससे जिसके बीच हम वैसे किसी काम के नहीं होते वैसे थोड़ा बहुत सेलिबरेशन टाइप है यह यह पटा का बजा यह दूसरे वाले हैं तो इसको लोग डिस्पेंसर में लगा कर एक तो मस तरीके से फटेंगे फिलाल विच आईवी है मेरे कासल में रुक जाओ इसकी मैं बैंड बजा दू पहले अगर बारिश हो रही होती होती ना मैं ट्राइडेंट लेकर आता और इस कुछ भी नहीं हो रहा भाई इस portion of healing से पता नहीं किस काम आता है एक सिकंड एक सिकंड एक सिकंड एक सिकंड एक सिकंड मेरे को कुछ confusion हो रही है या फिर यह कुछ अलग सीन है नहीं यह बाहर कैसे आया मेरे को समझ नहीं आ रहा गेट खुला है क्या एक मिन यार चलकर कैसे हो सब्सक्ता भाई गेट यहां पर ही नहीं और गेक तो पहली बात multiplayer वर्ड नहीं है यह हुआ क्या है मिनको समझनी यारा यह से दोनी अगर ब्लास्त हुआ होता तो यहां पर गेट गाया मतलब अगल बगल की कुछ नो कुछ तो तो तूट जाता ना यहां तो कुछ त गये अएवा घृट कोई बात नहीं पता नहीं देखने को मिलते रहते है वी जली से सारा मैं स्टोन कला कर लेकर कर एसे सब्छेए सब्सक्राइब कर दिया है वापी से मैं इसके इंदर डाल लेता हूं let's go and ये glass कितना होगा 1 2 3 4 5 6 7 8 sorry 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 9 एक stack नीचे और पड़ा हो था मेरे साब से बहुत होगा बाकी भी रहन देते हैं इसके अंदर थोड़ा बहुत और बन रहा है इसको भी लेके चलेंगे जब तक के लिए मैं इसके अंदर थोड़ा बहुत मिरे बास ब्लेज रोड पड़ा है यह डाल देता हूं यह बैसे हां टेस्ट करते गाइस एक ब्लेज रोड कितना glass convert मतलब कि कितना sand convert कर सकता है सोरी यह ब्लेज रोड डलता है ब्लेज नहीं डलता पहली बात तो एंड मिर पास ब्लेज रोड एक भी नहीं है तो कि काइस अभी ना फिलाल के लिए मैंने के अंदर planks डाल ली है और मैं अभी वाला सारा समान बनाना बूली गया था जो कि उस farm को बनाने में लगने वाला है तो मुझे सबसे पहले फोड़े बूबस सभी नहीं को बनाने मुझे टर सारी जैए निसके इतना बहुत अपने जाए लें वाला आइर अइंड वटा वटावट इसके अबहुंगा रहता है ब्लोग अधि रहता इंडालो जगा बच जाती है और इतने से काम नहीं होगा व तो वोपर की रेसिपी जहां तक है मैं भूल गया फिर से इसके बीच में चैस्ट रखी जाती है ना हां बिल्कुल ठीक है नहीं भूला तो भी यहां पर मैं 4-4 की लिमिट सेट कर देता हूं चार ठीक है और बीच वे चार चार चेस्ट भी तो रखने है ठीक है तो की आईस अब यहाँ पर चार होपर बन गए हैं दो चेस्ट बन गी है मुझे अभी चाहिए और यह दो ट्राप डोर बन गए और मुझे कुछ ताकि वह जो ब्लेज रोड है अपने स्पॉन एरिया से नहीं मतलब अपने जो ट्रैप एरिया वहां से बाहर ना पाए तो इन्हीं स्लाप्स के चुरू मैं ट्रैप बनाऊंगा तो वैसे ज्यादा नहीं और यह वाल्स की रैसेपी है स्लैप की रैसेपी है ठीक है आपर 6 बन पाउडर और रॉकित तयार निकलो यहां से फटावर से चलते हैं शुगर केन फार्म से पेपर उठाते हैं क्राफ्टीं टेबल है ना मिरे पास ठीक है बीच रास्ते में सब बन जाएगा और गाइस आइनो मेरा जो गार्डन है वो इस टाइम पर बहुत जादा बेकार तो उसमें भी बहुत टाइम जाएगा क्योंकि थोड़े बहुत तो हेल्थी होते हैं कम तीन अटाइक खाएंगे और पचास पंड़ है तो आप लोग मल्टिप्लाइग तो मेरे यूँ ही गए और फिलाल अभी मैं जल्दी से थोड़ा बद गन पावडर लेकर आता हूं औ वाली थोड़ी मनानी है इंको फोड़ दूगा चलो कोई नी भी यहां पोड़ते हैं अगर एक दिन क्रीपर वैसे हां टॉर्ट लगा जी अच्छी बाता कोई नहीं है फटावट से यहां समय लेता हूं गन पावडर ऑई इसमें तो बहुत इतने जा रहा है थोड़ी देर लेट्स को एक स्टैक मेरे से आपसे बहुत रहेगा क्यों पानी कहां साया अच्छा मैंने डाला होगा थोड़ी दिन पहले पता नहीं तो भी चलते गाइस पहले तो ऊपर लेट्स को लावा भी भरना है वैसे वह लावा तो नेदर में भर लेंगे वहां पर तो लावा का बंडार होगा फिलाल अभी जो शियर है ना इससे में थोड़ी बहुत वाइंस कलेक कर लेता हूं वाइंस नॉर्मली ट्रीज के पास मिल जाती है सामने की तरफ में अच्छे सूरत वाली वाइन कलैक करेंगे यह सामने की तरफ में जो आ रही है नीचे जॉंबी था पता है दिवारों के साथ चिप कि रहती है तो इसको मैं तोड़ लेता हूं यहां से देर सारी नीचे से तोड़ता हूं यह वाली लेन भी अगर डारेक्ट वाली तोड़ रहा हूं तो ठीक है तोड़ने में मस्त मगन हो रुखा हूं एक बारी देख तो लों कितनी होगी ओभाई 27 हो चुके इतनी चाहता कि जरूत नहीं है बस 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 बहुत है अभी फड़ावट से कैस चलते हम लोग सीधा ने दर और अभी भी मैं चीज भूल रहा हूं गन पाउडर तो ले लिया बट रॉकेट तो नहीं बनाए ना भाई वरना फो यह कह है और यह देखो यह और से एक क्रीपर आ रहा है आज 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 नहीं तु आई जाज किस से मारू तो फस गया बिचारा चोड़ो तो फड़ावट से चलते हैं हम लोग सीधा अपने शुगर के इन फाम में मुझे यहां से थोड़ा बहुत पेपर्स वही है मतलब शुगर के ची है जिससे मैं पेपर बना पेपर्स और पेपर्स को जादा ही हो गया इस पेपर को रखते हैं यहां पर नीचे रखते हैं गन पाउडर और यह बन गया अपने धेड सारे रॉकेट्स भाई यह पांचे स्टाक होगे इतनी की जड़ुत नहीं है चलो यार कोई दिक्कत की बात नहीं रोकेट्स कम पढ लेट्स गो बहुत गंदी तरह तो कि अभी ना फिलाल मैं चुका हूं सीधा नेधर में और आप योग सोच रहे होगी यह जगह इतनी ज्यादा खोकली कैसे हो गई तो आर देखो मैंने यहां पर धेर सारे TNT ब्लास करें थे ताकि यहां पर बड़ी ऐसा सुन्दर सा स्पे यहां उसको यहां पर ट्राय करना है और आपको पता है यहां बनाने के लिए में अच्छा पासा स्पेस नहीं है और बना भी तो एक्दम सस्ता सा फिलाल यहां पर भी O TNT ब्लास करके थोड़ा और स्पेस बनाना है पहले तो काई सभीना हम जल्दी से निकलते हैं सीधा ने जाएंगे फिलाल यार मैं थोड़ा सा गलत आगे हूं एक सेकिंड मुझे यहां से सीधा जाना था वरना भी तो फोट्रेस मिलता भी और मुझे पता नहीं ऐसा क्यों लग रहा है कि मैं अभी भी गलत जा रहा हूं प्लीस यह जगा मेरे को बिलकुल भी जानी पहचानी से नहीं लग रहे है पतानी क्यों मैं लास्टम जब नेदर किया था तो मुझे कुछ भी ऐसा नजर नहीं आया था यार यह तो एकदम डिफ्रेंट एरिया लग रहा है पहली दिवार में बिड़ा मैं कुछ ज्यादा गती हो गई है स्पीड कम करनी पड़ेगी भाई एक सेकि जबुके वाला यहां से सीधा चलता हो किसमत में रहा तो मिल जाए यह रहा और यह रहा यह रह वाई बड़ा कलफ यह ना भाई एक सेकिन फोट्रेस तो मिल गया यहां पर तो बिल्कुल डिफरेंट वायो मैं जोड़ गेम रेंडर मार रह अधर में नीचे तो लावा इतन अपना गलत वाला, एक मिनट, तेरी, भाई, नहीं, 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 मैं लाबा में गिर जाओंगा, जिस तरीके से इसने अटाक करा है, इसे डिरेक्ट करा हूं यार, नेदर राइट आर्मियम, फिर भी, थोड़ा बढ़ेगा, थोड़ा बढ़ेगा, थोड़ा बढ़ेगा, तब इनके अकल ठीकाने आएगी, बड़े जगा इतने डेंजरस है ना, कि इनको मैं मारू भी कैसे में कुछ सवन नहीं आरा, खिलाल एक को तो मैंने मार दिया, और भाई, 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 बड़ा गंदा अटाक कर रहे हैं यार, ये लोग मेर उपर, अगर ये वाला एरिया खुला होता ना, तो मैं पहली यहां से निकल जाता, फिलाल यहां से लावा आ रहा है, इसको मैंने बंद करा, और भाई, बहुत जादा लावा है इदर, पसा दिया भाई, इन लोगों ने मेरे को आज पहली बार, बड़ कोई नी, रास्ता क्लियर है, अभी फड़ावट से आज़ाता हूं, अब आजो बेटा, तो तेरी भाई भाई भाई, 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 वहाई कुटाई कर रहा है, इतने दिनों बाद नेदर में आ रहा हूं, और भाई, भूत बना रहे हैं तो कसम से अपना, विधर स्केलेटन फाम बना यह भूत बना रहे है, अभी फिलाल मिर मैंने उसी डाइम पर मैं तो ब्लेज को मारने जारता एफेक्ट देगा यार लेकिन अपना गंदे वाला चलो कोई ने भी फिलाल मैंने खाना वाना एक दम हजम कर लिया है वड़ावट से गाइस अम लोग यहां से नीचे उतरते हैं सबसे पहले ना गाइस मुझे एक बना दूगा सबका ओके इनको मैंने मार्क उठके धेर कर दिया फिलाल चल्दी से हम लोग यहां से आगे चलते हैं एंड मेरे साब से इधर कोई भी ब्लेज स्पाउनर नहीं है क्या यार इतने सारे ब्लेज स्पाउनर इसी को तो मैं ढूंट रहा था यह काफी ज्यादा ब ब्लेज स्पाउनर तो मिल चुके हैं अभी एक तुमाबर थोड़े बत पटा ओ तीरी हैल्थ जा रहे हैं से यह देखो बाई यह पर पहले मैं पटाके फोड़के थोड़े इन्मेंटरी में स्पेस बनाता हूं विप सारे बचे वे थे अभी गाइस मुझे सबसे पहले ग् करने से पहले लपेट दिया तो यहां से बाहर निकलना पड़ेगा मेरे साबसे वह बढ़िया रहेगा स्केलेटन सारे तीन-टीन इनको लपेटता हूं है क्या है नी नी दिया एक उनट मुझे लग रहा था स्केलेटन ने अपने हैट देदे हो भी एकी बार में आपको पत तो खिलाडी वोरा धेर सारा ग्लो स्टोन वहां तक मुझे पहुचना पड़ेगा मेरे ऊपर आसपास कोई भी ग्लो स्टोन नहीं है यहां से में रस्ता बनाता हूं पहले तो इलाइटरा मेरे पास है बट उसको यूस करना नहीं पर बहुत ज़दा रिस्की साबित हो सकता बट मैं फिर भी यूज करहूंगा ऑके ओके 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 यहां-्यां Čन करना वॉक बहुत संही बहुत सेफ लैंडिंग रहें दे खालपो बहुटिन दृए तो जोलोग घाली जाएगा ओके अभी फिलाल यहां पर मैंने थोड़ा बहुत अच्छा-कासा बेस्ट बना लिया है ताकि जितना भी ग्लोस्टोन दस तूट रहा है टूटके नीचे नहीं जाए बड़े सारा टूटके नीचे ही तो जाए-जारा है मेरे पास कुछ नहीं आ रहा है उल्टा ओके ठीक है यहां से कलेक्ट हुआ पड़ावट से हम लोग थोड़ा सा ना आगे वाली साइट का भी तोड़ते हैं इसके नीचे मैं यह लगा दिये स्टोन ब्रिक्स लेट्स को अब यह तूटके नीचे नहीं जाएगा वह उपर है वाव यह तोड़के कलेक्ट यह भी त ग्लो स्टोन डस्ट कलेक्ट कर लिए मैं देखता हूं इससे कतने स्टोन बन पाते हैं कितने वने टोटल 91011 12 में साबसे बहुत अया 12 ग्लो स्टोन डस्ट सेंड नीचे तो बहुत हो गये चलो कोई दिक्कत की बात हैं भी फिलाल यहां से में उतरता हूं सीधा नीचे गया तो पुरा समानी उड़ जाएगा भाई तो फिर अगल बगल लगा देता हूं ताकि लाबा में ना जाए किसी की मद और भाई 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 इदर आ इदर आ इदर आ तेरी ऐसे कि तशी तैसे उसमें पट पट से यहां बहुत से वैसे अगर नेदर वेदर का भूई समान लोड स्टोन वो कैसे काम करते हैं नेदर में मैंने देखा ने फिलाल मुझे नहीं अपने नेदर पोर्टल के पास लगाना चाहिए था चलो कोई नहीं वह टेस्ट करेंगे फिलाल अपना फोर्ट्रेस का आं गया ऐसा नहीं पर जल्दी से यहां से मैं नीचे उतरता हूं और अभी फड़ावट से में लोग चलते हैं सीधा उस ब्लेज स्पॉनर के पास वह जो दूसरा वाला ब्लेज स्पॉनर है मैं सोच रहा हूं उसको तोड़ दू वाई भाई भाई पूरी स्केलेटन्स की सेन है सामने तो आजा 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 बेटा बैडवर्स प्रो मैं थोड़ा बोट वैसे आज आप हमारे बेडवर्स सर्वर में खेलते हो या फिर नहीं मुझे कॉमेंस में जाकर जरूर बताना और यह देखो यह तोड़ी बोट उसी की प्रैक्टिस है जो मैंने इतना मस्त कवर बना अपने लिए और उपर विचड़गा यहां पर तीन मैं सामने वाला स्पॉनर यूज करूँगा एक काम करता हूं इस जगा को में हमें ब्लॉक करतेता हूं फड़ावट से ठीक है एक तो तीन चार पांच बास इसको ऐसी रहन दो अपना यहां से कोई भी मेरे को तंग करने नहीं आने वाला अभी चलते काई सामने वाली तरफ चांबर बनाने वाले हैं ताकि जैसी स्पॉन हो इस चांबर में फस जाए और इसके बाद वहां पर इनकी कुटाई शुरू हो जाए में से मरने स्टार्ट हो जाए मरेंगे तो यह अपनी आपनी मारना नहीं में खुदी पड़ेगा बट इनसे जो ब्लेस में लेगा ना व प्लीस ऐसे डराओ मत्यार में कोई इतना खतरनाक साउंड क्यों आ रहा है पीछे से भाई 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 यह थोड़ा डरावना से होते जा रहा है सीन चलो कोई नहीं फिलाल इन नेदर को तोड़ता हूं उल्ले भाई नीचे आगा दो है तो गैस अभी न मैंने इनके स्पॉ स्पॉनिंग कैसे रखूंगा इन ग्लो स्टोन को थोड़ा बहुत गाप गाप में लगाऊंगा शायद यह तब स्पॉन होना बंद हो जाएंगे क्योंकि जहां पर ग्लो स्टोन नहीं है ना यह उससे थोड़ा बहुत दूरी स्पॉन हो रहे हैं मैं इतनी जादा क्यों चा बिना फिलाल की जो स्पॉनर है ना मैंने इसकी चे की छे साइट पर इन ग्लो स्टोन को लगा दिया है और अभी यहां से जो ब्लेज यह तोड़ी जा रहा था ना वैसे वैसे इनकी स्पॉनिंग बढ़ती जा रही थी और इस साइट से बंद हुआ तो दूसरी साइट से आ आने के लिए मुझे साथ असकी तरफ इस इसकी ब्लॉक कर देता है अब है छ इतने ब्लॉक तोडने है ऑब यहां पर जाकर बढ़ ड़ना करने वाले हैं एट साओंब टोड करने तो कई ौट सबीना फिलाल मैंने इस spawner के अगल बगल के जितने भी फालतू नेदर राक्स बेसॉल्ट और ये ब्लाक स्टोंस से इन सभी को तोड़के मैंने याँ पर एक बड़ी असा एरिया बना लिया है फिलाल अपनी जो पिकक्स है ना वो दुबार से पूरी तूटने की हालत में होगी है मुझे कुछ अपनी गेम को पीस फुल पर कर लिया है क्योंकि यारी जो ब्लेज है यह बार बार यहां पर स्पॉन हो जा रहे थी मैं इसकी स्पॉनिंग रोक सकता था बट मुझे और ग्लो स्टोन लेने जाना पड़ता बट उसमें टाइम खराब हो था तोड़ी देर भाई पीस फुल क यहां पर बैस नीचे वाले ब्लॉक को मुझे का एरिया बना लेना एक एक दम परफेक्ट टू बाई टू का एरिया बन गया है अब एकदम ओक्ट है अब मुझे क्या करना है इस तूड़ी बॉतना जगा कम पढ़ने वाली है मेरे को पिक एक्स पहले रिपेर करनी जानी पड़ सकती है वरना मुझे इस रिस्क लेकर इसे तोड़ना पड़ेग फटफट से पहले चलता हूं थोड़ी बहुतना एक्सप कर लाता हूं फिलाल यह पीस्फुल है इसके अंदर मॉप होंगे भी वैसे मुझे मॉझे मालूम पीस्फुल में मॉप्स होते हैं पता नहीं यार मैंने कभी खेला ही नहीं पेस्फुल पर मुझे एक भी मॉब उने मार के अपनी एकस्पी बढ़ाते हैं ओकी काई सबीना फिलाल मुझे सामने की तरफ में एक और ब्लेस नजर आ गया है मैं आ रहा हूं भागता हुआ तुम यहां से बस भागियो मत बागानी उसने अटक कर दिया मेरे उपर बहुत गंदे वाला चलो कोई नहीं फिलाल य भाई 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 बहुत गलसी उख जाओ नीचे ना धेड़ सारा लावा है मैं इंको मार भी तो नहीं सकता ना अकर तीडी है सब्सक्राइब इस तरफ में इनको पहले अंदर आ जाने दो इसको मारूंगा न तो पक्का बता रहा हूं इतनी एक्सपी त भाई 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 एक मिनट पहले मैं को बाहर निकलने तो भाई भाई सब्सक्राइब बहुत ज्यादा जरूरी है जब भी लावा में आओ तब बट फिलाल मेरे पास तो यार इस टाइम पर सारा नेधर का समान है इसलिए मेरी एच्प इतनी ज्यादा नहीं ग इसलिए पता नहीं आरे कुछ भी एक्सपी नहीं मिला देखना कितनी सी रिपेर हुई है विदर स्कैलेडन से वह भी दो-दो इनको मारता हूं थोड़ा ज्यादा एक्सपी मिलेगा इस तो भी निकल यहां से वह एक्ट दे दिया चलो कोई नहीं इनका एफेक्ट मेरा ज्य मुझे ज्यादा ब्लॉक्स तोड़ेने भी नहीं है तो अपना समझ लो काम हो जाएगा और मुझे जाना किस सरफ था यह वाली साइड यह वाली साइड जाना था ओकी गैस तो हाँ वह यह साइड थी अभी फड़ावट से हम लोग अपना आगी काम कॉंटीन्यू करते हैं अब सही रहेगा वरना यहां पर स्पॉन होंगे ना तो मेरी बैंड बजने वाली है इसको मैं तोड़ता हूं जल्दी से पिकेक्स को अपने ही सेंड में रखते हैं आगे काम कॉंटीन्यू करने गाइस तो गाइस देखो अभी ना इस स्पॉन और और इस बसॉल के बीच मे 6 BLOCKS गंब यह वाला जो एरिया इस याँश यहmäßig कपर किलिंग चैंबर बनेगा जहां पर यह आ करना एक ट्रैफ में पॉर यांगे में जाकर बैटऊंगा और वह कितने सांब और ग्रग्तने घा किसा बवा나된 प्यार बोक्स तोड़ देता हूं इसको इसको इसके बगल में बगल एक दो तीन ब्लॉक्स इदर डालने एंड वान टू थी इसको इसको फटावट से इसके साथ टाइच करते हैं और पूरा भरते हैं यह वाला जो एरिया है न विर को चार तरफ बनाना सेम ऐसी तो से ओना इमें एंड सेम इस साइड एक सेकेंड यार मैंने यहां पर यह फालतू कुछ लगाए थे तो वान टू थी यह वाला हो गया इनको भी मैं तोड़ देता हूं ओकी गाइस ओल्डन अभी यह जितने भी कॉर्णर से ना इन सभी को मैं आपस में अटैच करके एक परफेक्ट स्कूर प्लाटफॉम यहां पर बना देता हूं और मेरे साब से वाला जो प्लाटफॉम है यह शायद से 9 X 9 है अभी इस पूरे फ्लाटफॉम की मेरे को एक स्टोन लेयर से कवर करने है ठीक है तो सबसे पहले तो नहीं से पूरा कवर कर देता हूं इसके बाद ही काउंट करूंगा मेरे साथ से तब ज़्यादा बेटर रहेगा लेट्स को कुछ हो चुका है अभी तो वन टू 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 नाइन का पूरा एक प्रॉपर प्लाट्फोम है जिसमें बीच में चार ब्लोक का ग्याब बे है अब मुझे क्या करना है जो इनके कॉर्णर है ना वे नी कॉर् से मैंने यहां पर यह स्टोन ब्रिक्स भी लगा दिया है अभी चांबर का बेस वो पूरे रेडी हो चुका है अभी मुझे क्या चाहिए थोड़ी बहुत और स्टोन बिक्स होंगे जो कि इसकेंदर पड़े हैं शलकर बॉक्स में पड़ावट से मैं से बाहर निकालता हूं और चारों तरफ मुझे 10-10 ब्लॉक्स और लगाने अपर साइड पर दो मतलब कि यह कॉर्नर बनने वाले हैं एक पिल्लर जो होते हैं कॉर्नर वाले वह तो वान टू थी फो फो फाइश सेवन एट नाइन टन और मैंने बिल्कुल साही आइट तक तोड़ा था बाई बढ़ के गाइस लेट्स को अभी फिलाल चारो साइट कंप्लीट हो चुकिए और हम लोग इन चारो साइट को आपस में कनेक्ट भी कर देते हैं उसके बाद बीच में बचे का मींस यह फ्रेम कंप्लीट हो गया और जो बाकी स्पेस है वहां पर हम लोग लास लगाने वाले है ताक प्रैक्टिस में गाइस एक्दम लेजेंड में समझ लेना तोड़ी प्रैक्टिस चल लिया भी मेरी भी विलाल अभी चलते हैं लोग पड़ावट से उपर और मैं दुबार से ट्राय करता हूं मतलब यहने टाइप से फास्ट ब्लॉक लगाने का तरीका होता है और यह हम बड़ी तरीके से कर पाता हूं या नहीं थोड़ा सा स्लो हूं बट फिर भी हो रहा है गिर तो नहीं रहा है इस नीचे मैं ओके लेट्स को चारो साइट कम्प्लीट हो चुक है यह वाली साइट पर मैंने कुछ एक्स्ट्रा ब्लॉक्स लगाय थे और अभीना मैं इसको ह बढ़िया सा शेट डाल दें बट कोई नहीं भी फिलाल जो मिल गया वही ठीक है तो हम लोग यहां से ग्लास लगाने का काम स्टार्ट करते हैं पहले नीचे से करता हूँ आतो मेरे साब से बढ़िया रहेगा तो यह होगी अपनी फर्स्ट लेन लेन वाइस करेंगे एक्द तो अभी मेरे साब से ओल्मोस्ट कुछ कंप्लीट हो चुका है यह तुना मॉस्त चैंपर लग रहे ना वैसे यह अंडर्ग्राउंड जादा बढ़ी है लग रहे है तो अभी इसके अंदर गाइस वह स्पोन होना स्टार्ट हो जाएंगे जैसे मैं अपने गेम को मैंने एक से बहुत जाद मेहनत करके ऊपर आ चुका हूं और अभी मुझे ना इस चैंबर को ऊपर से भी पूरा कवर करना है तो चलो वैसे इसलिए मैं इतनी सारे ग्लास लेकर आधा वही मैं सोच रहा था इतनी सारे ग्लास बच कैसे गए मेरे तो अभी मुझे याद है चैंबर लोग भरते हैं और यहाँ पर मुझे दुबार से नीचे जाना पड़े नहीं पड़े हैं ग्लास ओके गाइस लेट्स को फाइनली यहाँ पर मैंने पूरा चैंबर कंप्लीट कर दिया है और इस तरफ में दो ग्लास पता नहीं कैसे रह रखे हैं यह नहीं प्रोपर बनाया मुझे यहाँ पर जाना है सीधा इस नीचे वाली बेस्मेंट में आगी का चैंबर बनाने के लिए बट बेस्मेंट में जाने के लिए अपने पास भाई पिकेक्स में जाननी है बिल्कुल भी थोड़ी सी एकस्पी करके लाता हूं इन मॉप्स को मारके औरे बैस्की मैं अपने स्पॉनर के पास और यह लोग यहाँ पर अलग की आतंक मचाकर बैठे में मैं गया मैं गया मैं गया बचस्के ना ठीक है अभी मैं आगे जा सकता हूं यानी उके उस तरफ भी एक रिख जाना है पहले तु आजड़े नहीं नहीं नहीज नहीं नहीं एक मिनिट कोई दिक्कत की बात नहीं इन लोगों से ना मैं बाद में पंगा लूँगा वरना ये लोग मेरी बैंड बजा डालेंगे और भी चैंबर के अंदर देखो भाई ताकि एकदम ना मस्त इस्टक हो जाएं यहां पर नीचे नहां पाएं तो वान टू थ्री फो फ्राइफ टीक है तो मेरे साब से इतनी माइस होता थोड़ी बहुत मैं नीचे भी लगा जाता हूं तो इसके अंदर फस जाएं फिलाल यह थोड़ा ज्यादा नीचे आ रहे हैं ह इसमें येसमें लेट्स को अभी मेरे साब से जितने भी हैं उपर मरेंगे ना इनका सारा समान गिरके नीचे आने वाला है तो चलो इनको मारना स्टार्ट करते हैं मस्त एकदम चैंबर बन गया और मैं अपने लिए भी एक बड़ी आसी जगा बना लेता हूं ना और अभी इस एक चीज़ तो रही गई एक मिनट पटावट से यह वाला काम भी हम लोग पहले कंप्लेट करते हैं मतलब अभी जितने भी ब्लेज है ना इस सारे अगल बगल घूम रहे हैं बट मैं कुछ आसा जुगाड करने वाला हूं कि इन सभी को मूठ आके बीच में आना ही पड रहे हैं एक सेकिंड चलो कोई नहीं अभी हम लोग आके का काम कॉंटीन्यू करते हैं वह ज्यादा बेटर रहेगा थोड़े बहुत ग्लास है तोड़ रहूं तो लगी हाथ में वापर लगा भी दूगा यह वाली साइड हो गई अब दूसरी साइड पर मुझे डालना है इ पिलाल एक वाटर बकिटना मैं पहले खाली कर देता हूं यहां पर यह वाटर तो काम नहीं करेगा वाटर बकिट खाली लट्सको इसको तोड़के लावा कलेक्ट करके बस मुझे नीचे वाले फ्लोर पर मतलब नीचे वाले ब्लॉक पर डालना है यह कलक करा यह तोड़ा पहले इसको चले जाने तो बहके सारा एंड मेरे साब सेंटर तक नहीं और एमैंशिकी रुख जारूं पहले तुम अटक ही कर लो ठीक है यह इसको में को डालना यहां पर अभी सब ऑक है इसको बंद कर देता हूं बाइट्य टेंप्रेरी एंड अभी मैं नीचे चलकर लगा दूँगा तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है सब कुछ दन हो गया अब बस चलकर देखना है कि आखिर कितना ब्लेज मुझे यहां पर मिलने वाला है वैसे स्वार्ड मारते रहनी है ब्लेज मिलता रहेगा इस इस फार्म पर कोई शक नहीं है मिरको इसको तो भाई सब्सक्राइब यहां बहुत कम-कम बढ़ रहे है वैसे सची बताओं तो यह जो फार्म है भाई कॉफी जादा यूस्फुल है और बहुत जाता सिंपल भी है मतलब किया आप लोग एक बारी ध्यान से देखो मुझे कुछ करना ही नहीं बस यहां पर मुझे खड़े होकर इ बढ़ सकती है पर अपना गेम अभी चलना है नॉर्मल पर इसे हार्ड कर दूगा तो और स्पोन होंगे और पहले मुझे पता है क्या लगता था कि यह जो ब्लेज रूड है यह किसी भी काम का आइटम नहीं है मतलब कि इसका बस जाज़ा से यूज यह होता है कि ब्लेज र कर लेते हैं और कभी आएंगे बाई कर लिए बाद में आ जाएंगे धंक से कलेक्ट करके जाएंगे फिलाल यहां पर चितने आर्मर से समय में इंगे सब रिपेर होगा इलाइट्रा को भी थोड़ा सा रिपेर कर लेते हैं दो से फास्ट रिपेर कुछ नहीं होता वाई क्योंकि लाइट्रा की एक्सपी थोड़ी कम रहती है और खटा ही खट एक्सपी मिलते ही रिपेर वैसे गाइस हाँ अभी मैं एक चीज तो पता नहीं भूल गया आप लोग को कि अगर मैं अपनी यह जो स्वार्ड है ना इस स्वार्ड में अगर मैं लूटिंग 3 लगा दे तो वहीं नेक्स लेवल हो जाएगा और में पास नेदर राइट स्वाड है भी जिसके अंदर लूटिंग 3 लगा हुआ है फिलाल उसको बाद में लेकर आएंगे तब एकदम प्रॉपर इसका टेस्ट करेंगे अभी फिलाल काईस मुझे यह लोट स्टोन टेस्ट करना है आ बड़ फिलाल इसको यहाँ पर रखते हैं और यह यह लो यह तो भी खराबी चल रहा है यह कहीं पर भी जा रहा है अच्छा यह लोट स्टोन कंपास बन गया और यह देखो गाईस अभी एक जगा पर फिक्स हो चुका है जहां पर मेरा लोट स्टोन है यह बस उदर की यह लोट स्टोन गाईस तरफ जाए कशाओ जिस लोट स्टोन से अमने से पहले मितलब करें इसके लिए चलो कोई नियार में परता नहीं क्या की बोले जारा हूँ फिलाल हो गया भाई बहुत है अभी जो चीज़ मेरे को बनानी थी बन भी चुकिए काम भी कर रही है और मा बाई मेरे को घर पोचना है से लामत इलाइटर रोकेट सब कुछ है पड़ावट से निकलते हैं दूसरा अटाक होने वाला भागों एकसे को इस वाली वीडियो में इतना ही अगर आपको यह वाली वीडियो चील लगी हो ही तो पड़ावट से इस वीडियो को जाकर लॉइक कर देना एक बारी ना साइट जाता हूँ ओ नहीं नहीं वाइब और वाइब जिंदा जाना है वापिस गोल्डन एपल लाओ फटवर से अभी तो बैंड बच जाती वाइब अगर उसकंदर एक डुक्की लग जाती ना वाइब इसनान हो जाता कसम से बच सही है गोल्डन एपल है भाई बढ़ी है अच्छ पी अपनी कर लेना नीचे वुच्छ रैट कलकर सब्सक्राइब कर रहा है तो दबादों लोग बहुत क्लोज हैं 15 मिलें सब्सक्राइबर्स के तो चल्दी से पहुच जाएंगे और जिसने मुझे पी तक इंस्ट्राइम पर फोलो नहीं कर रहा है इंस्ट्राइम कर सकते हो पर बहुतिर एंस्ट्राइबर्स देडर्स कि कर द समारी झाल झाल